असलाम अलेकुम डियर वीवर्स मैं हूँ कामरान और आप देख रहे हैं MLT Hub with कामरान कैसे हैं डियर वीवर्स उमीद है सब ठीक ठाक होंगे आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है रॉबेला टेस्ट वक जाये नहीं करते हैं शुरू करते हैं अपना टॉपिक रॉबेला टेस्ट डियर वीवर्स जो दोस्त मेरे चैनल पर नए है तो मेरे चैनल को कर दीजे सब्सक्राइब और साथ में जो बेल का निशान है उसे भी दुबा दीजिए ताके हमारी हर आने वाली नई वीडियो की नुडिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके सबसे पहले हम ये जानेंगे कि रॉबेला क्या है रॉबेला एक वाइरल इंफिक्शन है यानि कि ये एक वाइरस की वज़ा से होता है रॉबेला इंफिक्शन को जर्मन मीजल्स भी कहा जाता है रॉबेला इंफिक्शन को थ्री डेज मीजल्स भी कहा जाता है अगर हम बात करें कि इस रुबेला इंफेक्शन की वज़ा क्या चीज़ बनती है तो एक वाइरस है जिसका नाम है रुबेला वाइरस तो इस रुबेला वाइरस की वज़ा से ये इनफेक्शन होता है इनसानों में अगर हम बात करें कि ये इन्फेक्शन जो रुबेला का वाइरस है तो ये एक इनसान से दूसरे इनसान में कैसे मुनतकिल होता है то جو بیمار ہوتا ہے جس کے جسم میں روبلہ کا وائرس ہوتا ہے अगर वो च्छेंगता है या खांसता है तो उसके मूँसे जो ठुक के कत्रे निकलते हैं तो उसमें ये وائرس मौँद होता है वो चला जाता है हवा में और जो सहतमन बंदा नॉर्मल बंदा सांस लेता है सांस की मदद से उसके अंदर ये वाइरस चला जाता है और उसे ये इन्फेक्शन हो सकता है या अगर कोई सहतमन बंदा किसी बीमार रुबिला वाइरस के मरीज का खाया हुआ खाना खाए या पिया हुआ पानी पिये तो ऐसे सहतमन लोगों में भी फिर इन्फेक्शन हो सकता है या अगर कोई सहतमन बंदा किसी बीमार बंदे के रुबिला इन्फेक्शन के होने के बाद उसके नाक का जो गंद होता है या उसके गले से जो गंद निकलता है उसके साथ कॉन्टेक्ट में आ जाए तो भी सहतमन्द लोगों में ये इन्फेक्शन हो जाता है अगर हम बात करें कि जो बालिग लोग होते हैं जिनकी उम्रे ज्यादा होती है उसमें रॉबिला इन्फेक्शन होने के बाद क्या अलामात होती है तो ऐसे बालिग लोगों में जिनकी उम्रे زیادہ ہوتی ہیں तो ऐसे लोगों में अलामात बहुत मामूली होती है और बहुत कम अलामात होती हैं तो वो अलामात हैं जिसम पर सुर्ख दबो का आ जाना नाक का बहना खांसना इसके इलावा जो लिम्फनोर्ड होती है तो उसमें सुजन आ जाती है उनका साइस बढ़ जाता है आंकों का सुर्ख हो जाना बुखार का होना सर दर्द होना गले का दर्द होना इसके इलावा कुछ लोगों में गुटनों का दर्द कलाईयों का दर्द और उंगलियों का दर्द भी पैदा हो जाता है अभी बात करते हैं congenital rubylla syndrome के अलामात का तो congenital rubylla syndrome क्या है ऐसे हामिला खवातीन जिनको हमल के दोरान ये infection हो जाए तो बहुत ज्यादा खत्रा होता है कि उनके पैट में मौझूद बच्चे के अंदर भी ये वाइरस चला जाए और उनमें जो infection होगा तो वो फिर कहलाता है congenital rubylla syndrome और तो फिर मरे हुए पैदा होते हैं बच्चे ऐसे पैदा होने के बाद उनका जहनी तवादन ठीक नहीं होता ऐसे बच्चे पैदा होने के बाद ठीक तरह से कुछ सुनने ही पाते ऐसे बच्चों का जो अफजाइश होती है जो growth होती है तो वो भी नॉर्मल नहीं होती, वो इबनॉर्मल होती है और पैदा होने के बाद ऐसे बच्चों में बहुत ज्यादा खत्रा होता है कि इन्हें डाइबिटीज हो जाए, यानि डाइबिटीज मिलाइटस हो जाए बात करते हैं कि जो रॉबेला टेस्ट है तो इसकी तश्खीसी एहमियत क्या है तो ऐसे खवातीन जिनका इरादा हो कि वो आने वाले वक्त में बच्चा पैदा करना चाहती है तो वो अपना ये टेस्ट करके पता लगा सकती है कि उनके खूं में ये वाइरस तो मौझूद नहीं है या हमल के दोरान हमिला खवातीन में ये टेस्ट किया जाता है ताकि पता लगाया जाए कि उन्हें कहीं ये انफिक्शन तो नहीं हुआ इसके इस टेस्ट की मदद से Recent infection यानि एक्टिव और Fresh infection का पता भी लगाया जा सकता है और ऐसे मरीजों का पता भी लगाया जा सकता है जिन को माजी में ये infection हुआ था तो ये टेस्ट उसके लिए भी बहुत मुफीद हुता है वो खवातीन जो ये vaccination कर लेती हैं और इसका वेक्सीन करती है तो वेक्सीन के बाद भी यह टेस्ट बड़ा फाइदा मन्द होता है और हमें पता चल जाता है कि वेक्सीन के बाद इस वेक्सीन की वज़ा से जिसम में इम्यून सिस्टम डिवेलप हुआ है या नहीं हुआ, एंटीबोडीज डिवेलप हुई है या नहीं हुई इस वाइरस के खिलाफ तो उसके लिए भी ये टेस्ट बहुत फाइदामन्द होता है बात करते हैं कि लिबाटरीज में रॉबेला इंफेक्शन का पता लगाने के लिए कौन से टेस्ट किये जाते हैं है और एक्टिव इंफेक्शन हुआ है जिन लोगों के खून में आईजीजी का एंटीबोडी पॉजिटिव आता है तो इसका मतलब होता है कि इने माजी में इंफेक्शन हुआ था और ये लोग इस इंफेक्शन से रीकवर हो चुके हैं इसके इलावा जो टेस्ट किये जाता है इस इंफेक्शन के लिए तो वो मरीस के गले से या नाक से स्वाब लिया जाता है और पिर इसका वाइरल कल्चर लगाया जाता है वाइरल कल्चर का टेस्ट इतना असानी से दस्तियाब नहीं होता इसलिए ज्यादा तर डॉक्टर जो टेस्ट प्रिफर करते हैं तो वो ब्लड आईजीम और आईजीजी का टेस्ट ही होता है इलाइजा पर अभी बात करते हैं कि इन एंटीजी का नORMAL रेंज खून में क्या होता है तो जो आईजीम एंटीबोडी है इसका नORMAL रेंज होता है less than 0.9 technical unit per ml और जो आईजीजी एंटीबोडी है तो इसका नORMAL लेवल होता है less than 7 international unit per ml अभी बात करते हैं कि रुबेला टेस्ट के लिए जो नमूना है वो कैसे लिया जाता है और किस ट्यूब में लिया जाता है तो 3-5 एमल खून का नमूना लिया जाता है रेड टॉप ट्यूब में या फिर जेल वाली ट्यूब में सेंपल को सेंट्रिफ्यूज किया जाता है सीरम को निकाला जाता है और फिर सीरम को इलाइजा टेस्ट के लिए रन किया जाता है बहुत ज़्यादा शुक्रिया MLT हब वित कामरान देखने के लिए उमीद है लेक्चर आप लोग को पसंद आया होगा अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजेगा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजेगा हमारे चैनल MLT हब वित कामरान को सबस्क्राइब कीजेगा अपना डेर सारा ख्याल रखिएगा अल्ला हाफिज